नमस्कार, DIA और दक्षिणामुखी शिक्षण संस्थान की निःशुल्क कक्षाओं में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ने वाले हैं भारत में मराठा शासन। मराठा शासन पढ़ने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट शब्द है, शब्दावली जो हमें जानना चाहिए, क्योंकि इन शब्दों का प्रयोग हमारे को आज के लेक्चर में बहुत बार होने वाला है। मराठा शासन में छत्रपति जो रहते हैं वो राजा कहलाते हैं, मतलब जो छत्रपति होते हैं वो बेसिकली एक रियासत के राजा होते हैं। उनके अंडर आते हैं पेशवा जो कि प्रधानमंत्री होते हैं, और उनके अंदर आते हैं सुमंत जो कि विदेश मंत्री होते हैं। ठीक है, तो ये इनका ऐसा ही क्रम है, छत्रपति फिर पेशवा फिर सुमंत। उसके बाद आते हैं देशमुख। जो देशमुख होते हैं वो जिलाधिकारी के रूप में माने जा सकते हैं। ठीक है, इनका भी बार बार जिक्र जिक्र होगा तो आप ध्यान में रखिएगा। देखिए, दो इम्पॉर्टेंट कर हैं जो मराठा मराठों ने इंट्रोड्यूस किए थे। सबसे पहला था सरदेशमुखी। सरदेशमुखी जो होता है वो आय का 10% हिस्सा छत्रपति के पास मराठा सरदारों के द्वारा पहुंचाया जाता था। ठीक है, जैसे मान लीजिए कि एक ये छत्रपति है, यहाँ पर अंदर पेशवा पेश ये छत्रपति का शासन है, इनके अंदर पेशवा जो है प्रधानमंत्री है, सुमंत जो है वेद विदेश मंत्री है, देशमुख जो है वो है देशमुख जो है वो जिलाधिकारी के रूप में हुए। ठीक है, तो जो सरदेशमुखी है वो एक अगर आय है तो आय का 10% हिस्सा जो है वो किनको जाएगा, छत्रपति को जाएगा। ठीक है, तो ये याद रखिएगा, आय का 10% हिस्सा जो होता है वो सरदेशमुखी कर कहलाता है, ये ध्यान रखिएगा। कई बार पूछ लेता है कि सरदेशमुखी का अर्थ क्या होता है, ऐसे चार ऑप्शन देगा आपको, उनमें से एक राइट चूज करना होता है। ठीक है, चौथ जो होता है वो एक कर होता है जो कि मराठा सरदारों के द्वारा बेसिकली लिया जाता है। जो चौथ है ये कर जो रहता है ये वैध नहीं होता है, ये इलीगल रूप से लिया जाता है, लूटपाट करके या पड़ो, पड़ोसी क्षेत्रों पर हमला करके लिया जाता है। और वहीं पर सरदेशमुखी एक वैध कर है जो कि छत्रपति के छत्रपति के द्वारा मराठा सरदारों द्वारा दिया जाता था छत्रपति को। ठीक है, तो सरदेशमुखी और चौथ में ये अंतर है कि सरदेशमुखी एक लीगल कर है कि वो उसके बारे में सभी को जानकारी होती थी, और चौथ जो है एक इलीगल कर है जो कि मराठा सरदार अपने स्वेच्छा अनुसार लोगों से मारपीट करके या लूटपाट करके लेते थे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देखिए, पहले हम मराठा शासन मराठा शासन को पढ़ने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, कुछ बैकग्राउंड है, कुछ पृष्ठभूमि है, उनको जानना ज़रूरी है। मराठा शासन में सबसे पहले छत्रपति शिवाजी के बारे में पढ़ते हैं। छत्रपति शिवाजी का काल रहा 1627 से 80 तक का। ठीक है, इनके दो पुत्र हुए, एक बड़े पुत्र संभाजी दूसरे पुत्र हुए राजा राम, ठीक है। बड़े पुत्र की मृत्यु हो जाती है सोलह सौ नवासी में, 1680 से सोलह सौ नवासी, ठीक है। और उनके बाद राजा राम शासन करते हैं सोलह सौ नवासी से 1700 तक, ठीक है। इनकी मृत्यु के पश्चात, संभाजी की मृत्यु के पश्चात इनके पुत्र शाहू जी, या इन्हें साहू जी भी कहा जाता है कई बार, तो साहू जी जो कि उस समय औरंगज़ेब की कैद में रहते हैं। औरंगज़ेब उस समय राजा रहता है, मुगल शासक रहता है, उनकी कैद में शाहू जी को रखा जाता है। पर जैसे ही औरंगज़ेब की मृत्यु हो जाती है तो शाहू जी को भी रिहा कर दिया जाता है। अब यहाँ पर देखिए कि उत्तराधिकार संघर्ष की स्थितियाँ बन रही है। पहले तो हो गए कि संभाजी के पुत्र शाहू जी आए, शाहू जी उस समय अवेलेबल नहीं थे या कैद में थे, तब तक रा, राजा राम ने शासन किया। उनके बाद उनकी पत्नी ताराबाई थी, जो कि बहुत प, प, इनकी पत्नी जो ताराबाई है, राजा राम की पत्नी है, वो सर्वाधिक शक्तिशाली मराठा महिला के रूप में जानी जाती है, ये याद रखिएगा। एक बहुत ही अच्छा, मतलब बहुत ही अच्छी पर्सनालिटी, बहुत ही अच्छा मराठा व्यक्तित्व रही है ताराबाई, ठीक है। तो अब शाहू जी और ताराबाई के बीच में, मतलब अब ताराबाई जो थी वो खुद गद्दी पर नहीं बैठना चाहती थी, अपने अल्पायु अपने अल्पायु पुत्र को गद्दी पर बिठाना चाहती थी, और इस बीच में संघर्ष चालू होता है उत्तराधिकार का, ठीक है, शाहू जी और पत्नी ताराबाई, राजा राम की पत्नी ताराबाई के बीच में, ठीक है, उत्तराधिकार हेतु संघर्ष प्रारंभ होता है। आगे बढ़ते हैं, छत्रपति शाहू जी जो कि छत्रपति बन जाते हैं उत्तराधिकार संघर्ष जीतने के बाद 1707 से उनचास तक शासन करते हैं, ठीक है। इनके बाद छत्रपति शाहू जी के बाद, शाहू जी के समय पेशवा जो बालाजी विश्वनाथ बनते हैं, पेशवा मतलब प्रधानमंत्री बनते हैं। राजा तो हो गए शाहू जी, अब उनके अंडर आते हैं पेशवा बालाजी विश्वनाथ। पेशवा जो है ये बालाजी विश्वनाथ ये बहुत ही महत्वपूर्ण व्यक्तित्व रहते हैं। इनके आने से ही पेशवा का पद वंशानुगत हो जाता है। वंशानुगत मतलब कि अब इनके वंश में जो भी होंगे वो पेशवा बनेंगे। इसके पहले काबिलियत पर, योग्यता पर पेशवा बनाए जाते थे, ठीक है। पर पेशवा बालाजी विश्वनाथ के आने के बाद पद जो है वो वंशानुगत हो जाता है। तो 1713 से 1720 ईस्वी तक पेशवा बालाजी विश्वनाथ रहते हैं। इनके बाद आते हैं इनके पुत्र बालाजी बाजीराव प्रथम पेशवा बनते हैं। ये एक बहुत ही महत्वाकांक्षी राजनेता होते हैं। इन्होंने मराठा शासन को एक नया रूप देने की कोशिश की है, हम आगे पढ़ेंगे। बाजीराव प्रथम 1720 से 40 तक पेशवा रहते हैं। इनके कार्यों के बारे में आगे पढ़ेंगे। एक प्रतिभावान सेनापति रहते हैं, इन्होंने बहुत से युद्ध जीते और एक महत्वाकांक्षी राजनेता थे। ये मराठा शासन को एक एक नई ऊंचाइयों पर ले जाने की प्रयास करते रहते हैं, ठीक है। बाजीराव के बाद आते हैं इनके पुत्र बालाजी बाजीराव, जो कि 1740 से 1761 तक पेशवा रहते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इनके बारे में डिटेल से पढ़ते हैं। सबसे पहले पढ़ते हैं पेशवा बालाजी विश्वनाथ के बारे में, ठीक है। मराठा पेशवा बालाजी विश्वनाथ ने मराठा शक्ति को संगठित किया, ठीक है। वस्तुतः छत्रपति शाहू ने बालाजी विश्वनाथ को अपना पेशवा नियुक्त किया, ठीक है।
बालाजी विश्वनाथ का एक अलग ही रूप रहा है जि, जिनको देखते ही छत्रपति जिन, जिसको देखकर ही छत्रपति शाहू जी ने बालाजी विश्वनाथ को अपना पेशवा नियुक्त किया, ठीक है। बालाजी विश्वनाथ ने चौथ वसूल करने का अधिकार विभिन्न मराठा, मराठा सरदारों को दे दिया। मतलब अब इन्होंने कहा कि चौथ वसूल, चौथ हमने देखा कि एक इलीगल कर है। अब उन्होंने कहा कि पेशवा को इस राजनीति से दूर रखा जाए, क्योंकि अगर मराठा सरदार लूटपाट करके कर वसूल करते रहे तो पेशवा का जो स्थान है, जो पद है, वो खतरे में आ जाएगा। तो उन्होंने कहा इसको एक लेवल नीचे आप अपना अपना देख लो, आपको अगर किसी से वसूल करना है तो आप कर लो, ठीक है। तो बालाजी विश्वनाथ ने चौथ वसूल का अधिकार किनको दे दिया? मराठा सरदारों को दे दिया। बालाजी विश्वनाथ ने 1719 में सैयद बंधुओं से, मुगल अधिकारी होते हैं सैयद बंधु, इनसे एक संधि कर लेती है। इनसे संधि क्या करते हैं कि फर्रुख शियार को गद्दी से हटाना है, ठीक है। गद्दी से हटाने के लिए एक संधि करते हैं, जिसके बदले में उनको क्या मिलता है? विशेष अधिकार। मराठों के लिए विशेष अधिकार प्राप्त हो जाते हैं मुगल सरकार से, ठीक है। इस संधि को इतिहासकार रिचर्ड टेम्पल ने कहा, क्या कहा है कि मराठों का मैग्ना कार्टा। मैग्ना कार्टा उस चीज़ को कहते हैं जब किसी आ, किसी अधिकार से, किसी आदेश से उनकी स्थिति पर आमूलचूल परिवर्तन हो जाता है, उनको एक बड़ी अधिकार, बड़ी शक्तियाँ मिल जाती है, तो उसे मैग्ना कार्टा कहते हैं। तो रिचर्ड टेम्पल ने इस अधिकार को, इस विशेष संधि को मराठों का मैग्ना कार्टा कहा है, ठीक है। बालाजी विश्वनाथ को शिवाजी के बाद मराठा राज्य का दूसरा संस्थापक माना जाता है। इसके बाद ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है कि दूसरा संस्थापक कह दिया गया। दूसरा संस्थापक का मतलब है कि उन्होंने अपनी ऐसी स्ट्रेटजी से मराठों को वापस से एकत्रित किया, मराठों का प्रशासन को अपने नए तरीके से ढाला, इसलिए उन्हें दूसरा संस्थापक कहा जाता है। अब बालाजी विश्वनाथ के बाद आते हैं बाजीराव प्रथम, बहुत ही इम्पॉर्टेंट एक पेशवा रहते हैं। ये आपने पिक्चर देखी होगी बाजीराव मस्तानी, इन्हीं के ऊपर, इन्हीं की लाइफ के ऊपर बेस्ड है, तो आप एक बार वापस से जाकर देखिएगा ताकि आपका रिवीजन हो जाए, ठीक है। पेशवा बाजीराव प्रथम ने मुगलों के प्रति अपनी नीति स्पष्ट कर दी। उन्होंने कहा उस समय जब 1707 में औरंगजेब चले गए तब मुगल शासन एक कमज़ोर स्थिति में आ गया। जब वो कमज़ोर स्थिति में आ गया तो बाजीराव चीज, बाजीराव प्रथम को ये चीज़ बहुत अच्छे से पता थी कि जब कोई कमज़ोर हो जाता है तो उन्होंने ये कहा कि हमें इस जर्जर वृक्ष के तने पर वार करना चाहिए ताकि शाखें और शाख और पत्तियां अपने आप गिर जाएंगी, ठीक है। उन्होंने कहा कि हमें सेंटर पर डायरेक्ट वार करना चाहिए ताकि जो उनकी जो छोटी मोटी शाखें और पत्तियां हैं बची हुई है वो अपने आप गिर जाएंगी। तो इस तरह से पेशवा बाजीराव प्रथम मुगलों के प्रति स्पष्ट नीति थे कि इनका अब अंत आ गया है, इनको भी यहाँ से जाना पड़ेगा। बाजीराव प्रथम ने इस विशाल मराठा साम्राज्य का लक्ष्य घोषित किया। ये चाहते थे कि बहुत बड़ा मराठा साम्राज्य एक साथ एकत्रित होकर हमें बनाना है, और इसी क्रम में उन्होंने कहा कि मराठा झंडा जो है वो कृष्णा नदी से लेकर सिंधु नदी तक, कृष्णा नदी से लेकर सिंधु नदी तक होना चाहिए, मराठा शासन इतना बड़ा होना चाहिए, ठीक है।
बाजीराव प्रथम शिवाजी के पश्चात गुरिल्ला युद्ध पद्धति, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट युद्ध स्ट्रेटजी है, तकनीक है जो बहुत कम लोग जानते हैं। गुरिल्ला युद्ध पद्धति का मतलब होता है कि जब आप किसी एक क्षेत्र से, एक जियोग्राफिकल क्षेत्र से आप इतने अच्छे परिचित हो कि आप वहाँ पे सारी ऐसी चीज़ें जानते हो कि कब छुपा जाए, कब निकल कर अचानक से अटैक किया जाए, तो इसे ही गुरिल्ला युद्ध पद्धति कहते हैं कि आप उस जियोग्राफिकल फीचर का फ़ायदा उठा रहे हैं बार-बार अटैक करके। पहले आते हैं, अटैक करते हैं, फिर छुप जाते हैं, फिर आते हैं, फिर अटैक करते हैं। तो ये होती है गुरिल्ला युद्ध पद्धति। इसका सबसे बड़ा जानकार था, ठीक है। बाजीराव ने बुंदेलखंड के शासक छत्रसाल को सैन्य मदद की थी। ये याद रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके बाद ही उनके लाइफ में मस्तानी का एंट्रेंस होता है, ठीक है। बुंदेलखंड के शासक छत्रसाल को सैन्य मदद की, फलतः छत्रसाल ने बुंदेलखंड के कुछ क्षेत्र दे दिए, गिफ्ट एज ए गिफ्ट क्षेत्र दे दिए, जैसे सागर, झांसी और मस्तानी नामक एक कन्या उनको प्रदान कर दी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। बालाजी बाजीराव, ठीक है, ये बाजीराव के पुत्र होते हैं, बाजीराव प्रथम के बालाजी बाजीराव। इनके काल में छत्रपति शाहू की मृत्यु हो जाती है, जो एक मराठा साम्राज्य के राजा है, छत्रपति शाहू जी की मृत्यु हो जाती है। कई बार क्या होता है कि राजा जब नहीं रहते हैं, प्रेजेंट नहीं होते हैं, तो एक साम्राज्य डगमगाने की स्थिति में आ जाता है, ठीक है, तो इनकी मृत्यु हो जाती है। फिर राजा राम द्वितीय छत्रपति बनते हैं। हमने देखा था कि एक राजा राम थे, उनकी पत्नी थी ताराबाई, उनके पुत्र राजा राम द्वितीय जो है वो छत्रपति बनते हैं, जिनके साथ बालाजी बाजीराव में संगोला की संधि हो जाती है, ठीक है। राज्य का संपूर्ण अधिकार पेशवा में निहित हो जाता है, मतलब संगोला की संधि करते हैं ये मिलकर, और सारे अधिकार जो सारे मेन अधिकार हैं वो किनको चले जाते हैं, बालाजी बाजीराव यानी कि पेशवा को चले जाते हैं। अतः पेशवा जो होते हैं मराठा राज्य का प्रधान हो जाते हैं। अभी तक वो ना, नाम मतलब उन, उनके पास पेशवा का पद था, सारी शक्तियां भी थी, पर अब वो क्या होते हैं, अब वो डायरेक्टली प्रधान हो जाते हैं। अब उनको छत्रपति से भी छत्रपति से भी स्वीकृति मिल जाती है, ठीक है। अब पेशवा जो है वो शक्ति का केंद्र बन जाते हैं बालाजी बाजीराव के काल में। अब इन्हीं के काल में होता है पानीपत का तृतीय युद्ध 1761 में, ठीक है, याद रखिएगा। अब इन किन किन के बीच में युद्ध होता है ये देखने की बात है। एक साइड होते हैं मराठे, दूसरे साइड होते हैं अफगान। अफगानों का नेतृत्व किया अहमद शाह अब्दाली ने और मराठों का नेतृत्व किया दो लोगों ने। एक तो सेनापति जो कि नाम मात्र के थे, वो पेशवा के पुत्र बालाजी बाजीराव के पुत्र विश्वास राव। दूसरे जो असली सेनापति थे, जो वास्तविक में आदेश दे रहे थे, वो थी वो थे सदाशिव राव भाऊ।
तो ये दो थे, विश्वास राव और सदाशिव राव भाव, और अफगानों का नेतृत्व कर रहे थे अहमद शाह अब्दाली। अब इस युद्ध में क्या होता है कि विश्वास राव और सदाशिव राव की मृत्यु हो जाती है, दोनों वीरगति को प्राप्त हो जाते हैं और ये पराजित हो जाते हैं मराठे, ठीक है, और अफगानों की विजय हो जाती है। तो इनके साथ ही जो मराठों का जो दावा रहता है कि हम एक संपूर्ण भारत पर शासन करेंगे, वो कमज़ोर पड़ जाता है, क्योंकि उन्होंने एक बहुत ही अहम युद्ध में पराजय हासिल कर ली। तो इसके चक्कर, इसके चलते आ, इसके चलते क्या होता है कि वो अपना दावे को मजबूत नहीं कर पाते कि हम एक अखंड भारत पर मराठा शासन का स्थापना करेंगे, ठीक है। मराठों की पराजय का प्रमुख कारण क्या था कि उनमें आपसी एकता का अभाव था। वो आपस में ही लड़ रहे थे सत्ता पाने के लिए, जिसके कारण से उनमें एक एकजुटता नहीं थी, जिसके कारण से वो एक अच्छे प्रतिद्वंदी के रूप में सामने नहीं आ पाए, ठीक है। अच्छा, और इसके साथ ही चौथ कर भी एक बहुत महत्वपूर्ण कारण रहा है उनकी पराजय का। क्यों? क्योंकि चौथ कर जो है वो लूटपाट के दिया लिया जाता है, मतलब किसी की इच्छा नहीं हो तो भी उनको चौथ कर देना पड़ता था, क्योंकि ऊपर से ऑर्डर थे। अब इसके चलते, चौथ कर वसूलने के चलते उन्होंने बहुत सारे दुश्मन इकट्ठा कर लिए थे। अब जब दुश्मन इकट्ठा कर लिए तब कोई उस समय साथ देने के लिए उनके सामने आगे नहीं आ पाया। इस युद्ध में क्षेत्रीय शक्तियों का साथ उनको नहीं मिल पाया, ठीक है। और इसके साथ ही सैन्य संगठन और रणनीतिक कमजोरी के कारण मराठों की पानीपत के युद्ध में पराजय हो जाती है, ठीक है। पानीपत के तृतीय युद्ध के पश्चात माधवराव प्रथम जो है वो पेशवा बनते हैं, ठीक है। 1761 से 1772 तक इनका काल रहता है। इनके बाद आते हैं नारायण राव। नारायण राव इनके पुत्र रहते हैं, पर इनकी हत्या रघुनाथ राव, जो कि नारायण राव के चाचा रहते हैं, उनके द्वारा की जाती है, ठीक है। सत्ता का लालच ऐसा है कि वो चाचा ने अपने भतीजे को मृत्यु दे दी, ठीक है। 1772 से 1773 एक साल का ही काल रहता है। अब रघुनाथ राव ने इनकी हत्या तो कर दी, पर जिस मकसद से की वही उनका मकसद पूरा नहीं हो पाया, वो पेशवा अभी भी नहीं बन पाते। तो इसके चलते ही आगे युद्ध की स्थितियाँ बनती है, आगे देखेंगे। अब माधवराव द्वितीय आते हैं, इनके बाद में माधवराव द्वितीय आते हैं 1774 से पंचानवे तक। इनके काल में ही आंग्ल मराठा युद्ध प्रारंभ होता है, वो हम आगे विस्तार से पढ़ेंगे। माधवराव प्रथम एक योग्य पेशवा थे। इन्होंने पानीपत की पराजय का दुष्प्रभाव मराठा शक्ति पर नहीं पड़ने दिया। देखिए कितनी महत्वपूर्ण बात है कि पानीपत की पराजय एक बहुत ही बड़ी पराजय है मराठों के शासन में, ठीक है, लेकिन उसका दुष्प्रभाव उन्होंने मराठा शासन पर नहीं पड़ने दिया। इससे साबित होता है कि वो कितने योग्य पेशवा थे। इसके साथ ही उन्होंने महादजी सिंधिया के साथ के प्रयास से, मतलब वो महादजी सिंधिया से मिलते हैं और उन्होंने मुगल शासन पर मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय को शासक बनाने के लिए प्रयास करते हैं। शाह आलम द्वितीय को वापस से दिल्ली की गद्दी पर बैठाना चाहते हैं ताकि उनके फेवर में चीज़ें हों, ठीक है। पर माधवराव की बीमारी की वजह से असमय मृत्यु हो जाती है, जिसके कारण मराठों को बहुत नुकसान होता है। ऐसा कहा जाता है कि मराठों को उतना नुकसान, जितना नुकसान माधवराव प्रथम की मृत्यु से हुआ, उतना नुकसान पानीपत के युद्ध से नहीं हुआ, क्योंकि ये जो माधवराव प्रथम थे ये एक अच्छे शासक होने के साथ-साथ ही मराठों को संगठित कर रहे थे, पर इनकी मृत्यु ने वो सारे चीज़ों पर पानी फेर दिया। इसके बाद पेशवा नारायण राव आते हैं। अभी जैसे हमने देखा इनका शासनकाल केवल एक वर्ष का होता है। इनकी हत्या रघुनाथ राव, जो कि इनके चाचा रहते, उन्होंने कर दी, परंतु वह स्वयं पेशवा बनने में सफल नहीं हो पाते हैं, ठीक है। रघुनाथ राव पेशवा नहीं बन पाते हैं। पेशवा इनके बाद आते हैं माधवराव द्वितीय। अब क्या हुआ कि ये जो माधवराव द्वितीय हैं ये थोड़े अल्पायु शासक रहते हैं, मतलब जो सत्रह साल की उम्र रहती है शायद उनकी, उनके कारण इसके शासन संचालन के लिए एक बारह भाई परिषद का निर्माण होता है। एक काउंसिल बैठती है शासन के लिए, क्योंकि एक राजा अल्पायु है तो वो डिसीजन लेने में सब सक्षम नहीं है, तो उनके कारण एक परिषद बैठती है। परिषद में ऐसे मैच्योर्ड लोग होते हैं जो डिसीजन लेने में राजा की, पेशवा की मदद करेंगे, ठीक है। तो इनके प्रमुख थे नाना फडणवीस, याद रखिएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट पर्सन है। माधवराव के पेशवा बनने पर रघुनाथ राव असंतुष्ट होकर अंग्रेज़ों के पास चला जाता है। अब क्या होता है ना कि बोलते हैं घर का भेदी लंका ढाए, जब तक अपना ही कोई नहीं जाएगा सामने वाले पे मदद लेने के लिए तब तक सामने वाला कुछ नहीं कर सकता। अब जब ये रघुनाथ राव अंग्रेज़ों के पास चले जाते हैं तब अंग्रेज़ों को मौका मिल जाता है कि मराठा प्रशासन मराठा राजनीति में हस्तक्षेप कर सके, ठीक है। तो अंग्रेज़ों के पास चले जाते हैं और वहाँ पे ये सूरत की संधि करते हैं अंग्रेज़ों के साथ, ठीक है। इसी के साथ अंग्रेज़ मराठों के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप करते हैं। फलतः मराठों के साथ अंग्रेज़ों का युद्ध होता है, जिसके बारे में हम आगे विस्तार से पढ़ेंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।